हमारी आने वाली पीडियां कमजोर पैदाना हो इसलिए भी हमें गाउंगाउं किसानों को समझाना होगा कि यूरिया का उप्योग कम करें। यूरिया के कारण भौत बड़े संकट आ रहे हैं। यूरिया से हमारी मित्ती हमारे जल उस पर बहुत विपरीत असर होता है। और इसलिए के प्लमी जी आप जैसे प्रधान गाउं वालों को समझाएं dejके अगर दस प्रधान से बात से बात हो रही है तो हम आधा कर देंगे आप देखिये पैसा भी बचेगा और यह हमारी संस्ति कि जब पंजाब के किसानों से बात हो रही है और पल्वी जैसे प्रधान से बात हो रही है तो मुझे पक्का विश्वास हैं कि आप एक काम करोगी और मेरी तरफ से आपको बहुत बदाई बहुत शुब कामना है आईए हम माराश्च चलते हैं भूले भाले किसान अधिक उतपादन के लालच में फस कर रासायने खादवा कीट नाशकों का प्रियोग करने लगी बैलों की जगा ट्रैक्टर से जुताई होने लगी शुरुवात में कम रासायने खादों के प्रियोग से अधिक उतपादन हुआ धीरे धीरे रासायने उनमें रोग वा कीट लगने लगे। उर्वरा शक्ति क्षेन होने से भूमी बंजर होने लगी। रसायनिक खाद वा कीट नाशकों के कारण खादान भी विशाक्त हो गए तथा जलवाईयू भी प्रदुशित हो गई। जिसके कारण मानव पशुपक्षियों के स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव बढ़ा जिसका परिणाम आपकी सामने है। मानव स्वास्थे पर रसायनिक खादों के पढ़ने वाले प्रभाव को आप ऐसी समझें। जब किसान फसल में रसायनिक खाद डालता है तो रसायनिक खाद में उपस्थित विशाक्त रसायन जल में घुल कर सबसे पहले जल को प्रदुशित कर भूमी के अंदर उपस्थित केचूए वा सूक्ष्म जिवानूं को मार देता है। ये बात सभे किसान अच्छी तरह से जानते हैं कि केचूए वा अन्य सूक्ष्म जिवानूं भूमी की उर्वराशक्ति को बढ़ाने के लिए अति आवश्यक होते हैं। विशाक्त रसायन के कारण इनकी मृत्यू हो जाने से भूमी की उर्वराशक्ती नर्ष्ट हो जाती है, तथा भूमी कठोर होकर बंजर होने लगती है। रसायने खादों के विशाक्त रसायन पानी के माध्यम से अन्य खनीजों के साथ फसल के अंदर पहुँच कर फसलों को विशाक्त बना देते हैं। बाद में जब खादान के रूप में मनुष्य या अन्ने पशूइने खाते हैं, तो ये विशाक्त रसायन मानव स्वास्थे पर बहुत ही बुरा प्रभाव डालते हैं, तथा मनुष्य के अंदर तरहां-तरहां के रोग उत्पन करते हैं। बुरा शक्ती बढ़ती है, तता भूमी छिद्र युक्त एवं भुर भुरी हो जाती है, जिससे वाईयू और प्रकाश भूमी के अंदर गहराई तक प्रवेश करते हैं, जिसके कारण भूमी में तापमान एवं आदरता का संतुलन बना रहता है, और फसले मजबूत होती हैं जैविक खाद में विध्धमान तत्व, खाद्यान के माध्यम से मानव वा पशुपक्षियों के शरीर में पहुँचकर स्वास्थेलाब पहुँचाते हैं जैविक खादों के प्रयोग से फसले अच्छी और मजबूत होती हैं, जिसके कारण उन पर रोगों एवं कीटों का ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ता यदि किसी प्राकरतिक कारणवश कीटों वा रोगों का प्रभाव अगर पड़ता भी है, तो गौमूत्र एवं औशधिय वनस्पतियों के घोल के छिड़काव करने से फसलों को रोग एवं कीटों से बचाया जा सकता है गौमूत्र एवं अन्य प्राकरतिक आउशधियों के मिश्रण के छिड़काव से फसलों का कम लागत में बचाव हो जाता है, तथा वातावरण पर भी कोई दुश्परभाव नहीं पड़ता यहां हम आपको तालिकाबद तरीके से दोनों खाव जाता है